नमस्कार, आज हम आप लोगन के साथ UP बिहार में किस तरह से हम लोग गांव में एकदम देसी तरीका से आम का अचार बनाए ला जा ओकर विधि शेयर करे जात हैं। हम लोग के UP बिहार के गांव में अक्सर दादी, नानी, माई, काकी वगैरह इसी तरह से आम का अचार बनावत रहनी है और ई आम का अचार खाए में तो काफ़ी स्वादिष्ट रहला और सालों तक चलत रहला और बनावल भी काफ़ी आसान है। और इस अचार के यदि आप एक बार बना के रख लेब तो साल भर तो बिल्कुल भी ना ख़राब होला, एकदम खाए में स्वादिष्ट होला और ज़्यादा दिन तक टिकाऊ भी रहला। तो ये आम का अचार बनावे के लिए सबसे पहले आपके बढ़िया वाला आम चाहिए। तो जब भी आप आम का अचार बनावे जाते हैं तो एकदम ताज़ा ताज़ा आम से बनाएं और ध्यान दें कि वो आम में घाव वगैरह न लगल रहे, वो आम फूटल टूटल न रहे। फूटल टूटल आम से यदि आप, आप आम का अचार बनाए तो वो ख़राब भइले का शंका रहेले। तो यहाँ पर एकदम ताज़ा ताज़ा आम है, एक ही भिगा के रख देवे के कम से कम तीन से चार घंटा के लिए, और यदि रात भर के लिए भिगा के रख देते हैं तो सबसे बढ़िया है। और जब तीन से चार घंटा भिगा के हो जाए तो एक साफ़ सूती कपड़ा पर फैला दें ताकि ए पर का पानी पूरा अच्छी तरह से सूख जाए। तो ध्यान देवे के कि आम का अचार जब भी आप बनाएं तो उसमें थोड़ा भी पानी का अंश ना होके के चाहिए। और जब आपका आम एकदम अच्छी तरह से सूख जाए तब आप एक आम कटनी ले लें या फिर इस तरह का पहसुल ले लें, ऐसे आम आसानी से कट जाला। और आम का जो ऊपर का ढेपी वाला हिस्सा है एक ही सबसे पहले काट दें और एक एक काटे के बाद आम के दो टुकड़ा में कर लें। तो आम के रात भर के लिए इसलिए भिगावल जाला ताकि आम के अंदर जो चोप वगैरह होले वो पानी के साथ अच्छी तरह से धुल जाले और आपका आम एकदम साफ़ सुथरा हो जाला। तो यहाँ पर आम दो टुकड़ा में हो चुकला, अब एक और एक टुकड़ा में कर लेवे के है। तो जब आम आपका इस तरह से चार टुकड़ा में हो जाए तो इनमें के जौन बीच का गुठली वाला हिस्सा है ओके निकाल दें और अपने मनपसंद आकार में छोटा या बड़ा आपके जैसन अचार आम का पसंद होगा वो हिसाब से आप एक आम का टुकड़ा कर सकीला। तो जब भी आप आम का अचार बनाए जाएँ तो थोड़ा गुठली वाला जो आम होगा ना उसे अचार बनाएं तो काफ़ी अच्छा अचार बन के तैयार होई। और यदि आप के अचार खट्टा पसंद है तो खट्टे आम से बनाएं या फिर थोड़ा सा खट्टा मीठा आम का स्वाद होला ना उसे अचार बनाओ तो और भी अच्छा लगेला। और सारा आम जब आपके काट के हो जाए तो एक साफ़ सूती कपड़ा पर धूप में कम से कम तीन से चार घंटा के लिए फैला दें ताकि जौन भी इनमें पानी का अंश होगा सारा पानी का अंश सूख जाए। और आप चाहें तो अच्छी धूप में एक दिन भर के लिए भी सुखा सकीला। तो जब तक हम लोग का आम सूखा था तब तक मसाला तैयार कर ले। तो मसाला में सबसे पहले मोटी तली का कढ़ाई या तवा पर मसाला के बनाई और एक छोटा चम्मच में मेथी का दाना डाल के हल्का सा भून लें, हल्की आंच पर भूने के है मसाला के। जब मेथी आपका हल्की से भून जाए तब इनमें चार चम्मच के करीब जीरा डाल देवे के है। तो जो मोटा मसाला होला ओके पहले पीसे के है और अरे पहले भूने के है और जो महीन मसाला होला ओके थोड़ी देर के बाद भूने के है ताकि मोटे मसालों के साथ महीन मसाला जल ना जाए। तो यहाँ पर हल्का सा जीरा भून चुका ला। अब इसी में चार चम्मच के करीब सौंफ डाल देवे के है और सौंफ डाले के बाद भी हल्का सा भून लेवे के। तो मसालों के ज़्यादा ना भूने के, बस हल्की से में खुशबू उठे लगे और हल्का सा एक रंग बदल जाए, बस इतना भूने के है। तो यहाँ पर मेथी, जीरा और सौंफ हल्की सा भून चुका लिया।
अब इनमें एक छोटा चम्मच अजवाइन डाल देवे के। तो अजवाइन यहाँ पे आप देख सकीला कि कितना महीन है। यदि आप पहले ही डाल दें मसाला में तो अजवाइन जल जाए और इसीलिए महीन वाला मसाला के बाद में डाले के है। तो एक छोटा चम्मच अजवाइन और एक छोटा चम्मच में मंगरेल डाल देवे के है। और अजवाइन और मंगरेल डालने के बाद एक बस हल्का सा भूने की है। जब ये हल्का सा सारा मसाला भून जाए तब यहाँ पर आपके अब गैस के बंद कर देवे के है। ये मसाला के पचफोरन भी कहल जाला अपने यहाँ। तो यदि आपके पचफोरन ना पता हुई तो ये पचफोरन है। तो मसाला का मात्रा आप याद कर लें। एक छोटा चम्मच मेथी का दाना है, चार चम्मच जीरा है, चार चम्मच सौंफ है, एक छोटा चम्मच अजवाइन है, एक छोटा चम्मच मंगरेल है। तो सारा मसाला भून के तैयार हो चुका है। यहाँ पर गैस के हम बंद कर दे। तो अभी भी तवा हल्का सा गर्म है तो थोड़ी देर के लिए मसाला के इस तरह से चला लें। और अब यहाँ पर चार छोटा चम्मच आपके सरसों का दाना डाल देवे के है। तो सरसों का दाना भी आपके उसी चम्मच से लेवे के है जोने चम्मच से आप मसाला का अनुपात ले ले रहनी है। और चार चम्मच सरसों का दाना डाले के बाद यहाँ पर दो चम्मच हम राई का इस्तेमाल कर लें। एक अपने यहाँ घोराई भी कहल जाला। एक थोड़ा सा खट्टापन सा स्वाद होला। तो यदि आपके पास राई उपलब्ध होकर तो डाली, ना डालब तभी कोई बात ना, सरसों का दाना डाल दे तभी भी काम चल जाए। और ये सब के डाले के बाद भी हल्का सा एक बार चला लें ताकि आपका जो सरसों का दाना और राई है वो भी हल्की सा कुरकुरी हो जाए। और यहाँ पर स्वाद के अनुसार आप लाल मिर्च का इस्तेमाल कर सकीला, खड़ी लाल मिर्च में डाल देवे के है। तो ये सब जो है ना ध्यान दें कि गैस बुझावे के बाद ही आपके डाले के है। और सारा मसाला के एक प्लेट में या थाली में निकाल दें ताकि मसाला अच्छी तरह से ठंडा हो जाए। और मसाला के एकदम ठंडा भइले के बाद ही पीसे की है। तो वो मसाला ठंडा होता, खड़ा मसाला भी कुछ मिला जाला आम के अचार में। तो यहाँ पर हम एक चम्मच सौंफ ले ले हैं और आधा छोटा चम्मच हम यहाँ पर मंगरेल का इस्तेमाल कर ले हैं। तो जब सौंफ हल्की सा आपका भून जाए तो इनमें आधा छोटा चम्मच मंगरेल डाल के हल्का सा भून लें। बस हल्का सा भूने के, जब ये हल्का सा भून के तैयार हो जाए तो गैस के बंद कर दें। और बंद करने के बाद ये मसाला के रख दें अलग। जब आपका सारा अचार तैयार हो जाए ऊपर से के मिलावल जाला। और यहाँ पर मसाला हम लोग का बिल्कुल ठंडा हो चुकल है। अब इनमें हम हींग डाल देते हैं। हींग हम साथ में ही पीस लेला, आप चाहें तो बाद में भी मिला सकीला। और ये मसाला की बिल्कुल इस तरह से दरदरा पीस लेवे के। तो अचार का मसाला जब भी आप पीसी तो ध्यान दें थोड़ा सा दरदरा ही मसाला रहेला तो अचार खाए का मज़ा आवेला। मसाला बिल्कुल तैयार है। आम का अचार हम लोग अक्सर मई के महीना में बनाएला जा। तो मई में एकदम अच्छी धूप होले तो तीन से चार घंटा के अंदर ही आपका जो ई आम है सूख के तैयार हो जाला। जब आपका आम सूख के तैयार हो जाए तो इनमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दें और हल्का सा नमक डाल दें। तो यहाँ पर एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर का इस्तेमाल कर लें और एक छोटा चम्मच नमक का इस्तेमाल कर लें। और इस तरह से एकदम अच्छी तरह से इस तरह से थोड़ा सा उछाल उछाल के नमक और हल्दी के मिला लेवे के और एक ढक के रख देवे के है कम से कम रात भर के लिए। रात भर के लिए यदि आप इसे ढक के रखब तो थोड़ा सा आम नरम भी हो जाला और नमक हल्दी का स्वाद एकदम अच्छी तरह से आम में मिल जाला। तो यहाँ पर हम रात भर के लिए ढक देले रहनी है। आम में थोड़ा भी पानी का अंश ना रहा। यदि आपके आम में पानी का अंश रही तो ई नमक और हल्दी डाले के बाद पानी छोड़ देला।
आम बिल्कुल तैयार है अचार बनावे के लिए। तो अचार बनावे के लिए सबसे पहले सरसों का तेल गरम कर लें। आप चाहे तो पहले से भी तेल के गरम कर सकीला, पर हम अभी गरम करत हई। तेल जब आपका अच्छा धुआं वाला गर्म हो जाए तो गैस के बंद कर दें और ये तेल के ठंडा होके दें। तो यहाँ पर तेल थोड़ा सा ज़्यादा गर्म रहा तो आधा तेल हम निकाल लेते हैं और आधा तेल में अचार बने। आधा तेल जब पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो बाद में ओके अचार में मिलाल जाए। तो तेल हल्का गर्म है, हल्का हल्का सा गर्म रहे ताकि आप उंगली डालें तो उंगली आपका एकदम अच्छी तरह से सह सके। और अब इसी में ये जौन आम सुखा लो ओके डाल देवे के और डाले के बाद एकदम अच्छी तरह से मिला देवे के। अच्छी तरह से मिलावे के बाद जौन हम लोग का मसाला पीस के तैयार भला वो मसाला एकदम अच्छी तरह से ऊपर से डाल देवे के है। सारा मसाला डाले के बाद अब इनमें कुछ मसाला और थोड़ा सा मिला लेवे के है। तो कुछ मसाला में यहाँ पर हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल करें। इससे एकदम जैसे बाज़ार में बढ़िया सा रंग आवेला ना वैसा रंग आई। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर तीखी ना होले। और यहाँ पर स्वाद के अनुसार थोड़ा सा और नमक बढ़ा लें, कैसे कि एक ही चम्मच नमक का इस्तेमाल हम लोग कैले रहनी जा। तो यहाँ पर थोड़ा सा नमक हम बढ़ा ले लें और नमक हमेशा अचार में चटपटा डालें। नमक थोड़ा सा बढ़ा के डाले से अचार ज़्यादा दिन तक चलेला भी और अचार आपका काफ़ी चटपटा होला। और एकदम अच्छी तरह से इस तरह से मिलावे के बाद अब कपड़ा से ढक के एक धूप में कम से कम एक दिन तो अच्छी तरह से पके के लिए छोड़ दें। धूप में अच्छी तरह से पके के बाद अब यहाँ पर हम एक ढक्कन सिरका का इस्तेमाल कर लें। एक वाइट वाला विनेगर भी कहल जाला या सफ़ेद सिरका। एक डाले से आम का अचार बिल्कुल ना खराब आई। और जो खड़ा मसाला हम लोग रख ले रहनी जा ओके में मिला देवे के और इस सब के मिलावे के बाद एकदम अच्छी तरह से मिला लेवे के है। तो यहाँ पर देखिए आपका आम का अचार लगभग बन के तैयार हो चुका है, बस थोड़ा सा कसर में रह गई है। आप कोई सा भी अचार बनावत हैं और वो अचार के ज़्यादा दिन तक सुरक्षित रखल चाहत हैं तो आप शीशा के बॉटल का इस्तेमाल करें। कांच के बॉटल में यदि आप अचार रखब तो कांच के बॉटल में अचार ज़्यादा दिन तक सुरक्षित रहेला। तो हमेशा कांच के बॉटल के अच्छी तरह से धो लें और अच्छी तरह से धोए के बाद कांच के बॉटल के धूप में सुखा लें। और जब आपका कांच का बॉटल अच्छी तरह से धूप में सूख जाए तब उनमें आप अचार भर के रख दें तो आपका अचार बिल्कुल ना ख़राब होई। और जब भी आप अचार खाए के लिए निकालें तो किसी भी सूखा बर्तन से निकालें, पानी का बिल्कुल अंश ना लगे के चाहिए। जब भी पानी का अंश लगेला तभी अचार ख़राब होला। और जब इस तरह से आपका अचार पूरी बॉटल में भर के तैयार हो जाए तब इनमें ऊपर से सरसों का तेल एकदम ऊपर तक भर देवे के है। तो जौन सरसों का तेल हम ठंडा करके रख ले रहनी है उसी के डाले गया। तो ध्यान रखी अचार बने के बाद जौन सरसों का तेल आप डालब बिल्कुल ठंडा रहे के चाहिए गर्म कैले के बाद। तो यहाँ पर तेल भर के हो चुकल है। जब अचार में तेल अच्छी तरह से भर के तैयार हो जाए तो कोनो साफ़ सूती कपड़ा ले लें या फिर मलमल का कपड़ा ले लें, उसे बोतल के इस तरह से ढक के रबड़ लगा दें। और रबड़ लगा के बाद तीन से चार दिन का अच्छी धूप दिखा दें। धूप में रखले से अचार एकदम अच्छी तरह से पक भी जाला धूप की प्रक्रिया से और ओकर स्वाद भी बहुत बढ़िया होला और जल्दी ख़राब भी ना होला। तो यहाँ पर हम लोग का आम का अचार बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है।
तो यहाँ पर आपका आम का अचार बिल्कुल बन के तैयार हो गला। आप एक हफ्ता बाद आम के अचार के खाए शुरू कर सकीला। तो आम का अचार बनावे से एक हफ्ता तक इंतज़ार करें और ओकरे बाद आप ओके खाएं, साल भर तक बिल्कुल भी ना खराब होए। और यदि आपके पास पहले से कोनो अचार बनल है और आपके लगत है कि आपका अचार ख़राब होता है तो वो अचार के अच्छा करे के लिए यहाँ पर एक टिप्स आप लोगन के हम देते थे। सबसे पहले का करें कि किसी बर्तन में अचार के पलट लें या फिर बॉटल सहित ही अचार के रख दें और उस पर साफ़ सूती कपड़ा या मलमल के कपड़ा से ढक के दिन भर का धूप दिखा दें। और यदि अचार में तेल आपके कम लगत है तो तेल के हल्का सा गर्म कर लें और गर्म करने के बाद जब तेल आपका पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो अचार में ऊपर तक तेल भर दें और इस तरह से बीच बीच में आप धूप दिखा दिखा के यदि आप साल भर तक इस्तेमाल करब तो अचार बिल्कुल भी ना खराब हुई। तो उम्मीद है कि आज का वीडियो आप लोगन के अपनी भाषा भोजपुरी में पसंद आयल हो। यदि ये वीडियो आप लोगन के थोड़ा सा भी अपनी भाषा भोजपुरी में पसंद आवती है तो वीडियो के लाइक, शेयर और कमेंट कर तो बिल्कुल भी न मिलल करें। तो हम आप लोगन से मिलत हैं फिर किसी अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।